यह ग्राम है रसूल पनाह गन्ना विकास परस्थ यह चीनी मिल गुलरिया यह लखीमपुर काउं है और हमारे साथ देखे प्रगासिल करशक है मिस्टर अंग्रेज सिंग जी और यह जो बैक्ग्राउंड मेरे यह गन्ना देख रहे हैं यह अंग्रेज जी कितना नौफिट का पास पास गन्ना है और काउंसी प्रजाती है कैसे बोया गया है क्या-क्या-क इन्होंने खाथ अब तक डाली है और क्या-क आप तक और आगे करेंगे तो इनसे पूंच लेता हूं ग्रेज सिंग की बताईए यह गन्ना लगाया कब गया यह स्तंबर के फर्स्ट वीक में वह कर्सकों के मध्ध में तो यह लोग्प्रिता का इसका कारण क्या है इससे पूछे किसाब से हो कहता नहीं साब यह प्रजाद बहुत अच्छी लोग्प्रिता का कारण एक तो इसमें गिरने की समस्या नहीं गिरने की समस्या नहीं दूसरा और इसमें ठोस है वजन भी इसमे और खास बात इसमें यह कि इसको जो है अक्टूबर में लगाया जाए अच्छी प्रजाती है यह अच्छा लगा हुआ है उनका भी एक कहना है कि इसको सितंबर में लगाया जाए और यतनी जल्दी लगाओंगे उतनी ग्रोफ कर जाएगा यहां तक नबन गया है और मोटा गन्णा है यह देखें डाना बन भी गया है इसके लगाया तो क्या पहुत लगाई क्या इसके पहुद लगाई अच्छा पहुद रोपन की आयन होने देखिए और पहुद रोपित गन्ना भी कितना अच्छा हो सकता है वहीं मैं आपको दिखाना चाहरा उसमें खास बात यह है यह लाइन से लाइन की दूरी साड़े तीन फिट है यानि बैयाली सिंच पे बैयाली सिंच और यह पेयरड रोय है तो उसमें फिर वह यह लाइन से लाइन की दूरी स्की हो जाएगी तुसके हो जाएगी इस तो प्रुकों कितना पुराना पौधा अपने लगाया था यह 20-25 दिन का पौधा देखे पर्फेक्ट चलता है अगर इससे ज्यादा दिन का हो जाता तो टेलरिंग नहीं होती है यह उसके लिजाए कितना अर्मान लगाते हैं इस इसमें कितना वत्पादन हो जाएं इसाब सब्सक्राइब आगर उद्वशन से कम नहीं होगा और कंडिशन आप जो देख रहे होंगे शेटी वर्षा लग भी रहा है तो पांचो सब्सक्राइब अगर अगाना हो जाता है तो डातिस जेसे हो जाएगा बिल्कुल बिल्कुल अच्छी परजाद ने के बाद ऑद ये जो हम ऐस्टमबर में लगाने की लिए अच्छी परजाती है तो इसमें अब तक जब आपे लगाया था तब कि अरॉर और रवरक डाला था और बीच में एकड के हिसाब से एक बुरामान पिचागा एक बुरिया 50 किलो अच्छा वो गए रहा है इंसेक्टि आड पर जिन दाला एक बार दो बार नहीं एक बार आप लोग कहते हैं कि जब गणना यह चोटा होता है ता अप बोरामान पिछागा बड़ा हो जाता तो नहीं लगता इन उपसमें और नहीं लगाएंगे झुछा अब दूसरा वंधा नहीं लगाएंगे तो बढ़ती तो देखे यह बन्हाई मैं आपको दिकाना वो कैसे बन्हाई वोती है फ़ेंगेंगें लिकुन काहिते हैं और मुझे लगता है sits नहीं थे साथ ज़िए बनी जाते होगे 2,3,5,6,7,8,9, 10,11 । तो देखे इतना बड़ा गन्ना हो गया तो देखे प्रयास के रिए कि इतना बड़ा गन्ना आप लोग भी करिए क्योंकि अगर इसको जल्दी में बहु देंगे तो अच्छी बात गिरती नहीं पेड़ी भी बढ़िया होती अच्छी बार आपने लगाया था कितना इकड़ के शापते काटा पिछली बाहर तो शुरुवार की थी अभी गन्ना भी यह बाहर से लाए लेकिन फिर भी यह साधे तीन से कुंटल निकला था पाला अनुभाव अच्छी बार भी लग गया था और उधर मार्च में यह जो इसका तोड़ा अच्छा गन्ना दिखाया आपने और भी पहुद रूपित दन्यवाद कि इसमें क्या क्या आपने डोज डाला है बेसल डोज में इसमें कोई अत्रिंग से कोई डोज नहीं डाला गया है वही एक और MP10 जा कौं से ऑद्सेहर ऍपर्भू एफसके गदे हमें जिरवांफिस ए फिर उसके पद सुनितों और उसके बाद में सबना अचाहा इसमें यूरिया अपने कुछ इस्टड़ा दिया है यूरिया सिर्फ एक बार दिया है उसके बाद नहीं बस अच्छा इसके बाद पोराजिन का इस प्रे हो गया नहीं वे तो बहुत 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 रहाद रहा है अगरेज जी इसका गन्ना लगबख पर एकर कितना निखलेगा 500 से 600 कुंटल के लगभगत निखलेगा क्योंकि इसका फार्मूला यह है इतने फिट का गन्ना हो जए यह 10 फिट का गन्ना हो गया तो 100 कुंटल पर भी गए इस समय मेरे हिसाब से गन्ना गन्ना यह गन्ना जो सर बन चुगा है यह लगभग साधे चार फुट गन् कि अधिक गन्ना बन गया है 14 फिट का गन्ना बन ही गया है अब मुटाई और पकड़ेगा भी तो इसकी क्या अंग्रेजी पति फ़वाएंगी क्या पुरानी अच्छा बीज में जाए गया कि पूरी गिनों कई पूरी हो गया इसमें भाई पूरिया से जिनी गया है यह संजीत बर्मा जी है सीडियों किनी मिल गुलरिया के है जो देखें गन्ना दिखा रहे हो पूरी दो तीन चार पांच शे साथ आच नव दत ज्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा तोला पूरी देखें गन्ना हो गया है यह जिसा गन्ना होता है देखें भाई धन्यवाद में लिखें कर दो अब